मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अब हम आपका प्रेजेंटेशन में नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा है उसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको power point के थ्रू बता रहा हूँ कि power point में आप क्या क्या कर सकते हैं। ये है आपका power point, यहाँ से मैं power point ऑन कर रहा हूँ, ठीक है। अब जो टॉपिक आज हम समझने वाले हैं उसमें आपको पेज जो है वो थोड़ा सा ब्लैंक चाहिए, क्योंकि नॉर्मल स्पेस से हम काम कर नहीं पाएंगे। तो ये वाला पेज मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे आपका डिलीट स्लाइड, ये नॉर्मली मेरा ब्लैंक पेज आ गया। अब मुझे इस पेज पे टेबल को ड्रॉ करना है। तो टेबल को अगर ड्रॉ करने के लिए मुझे different types of style use करनी है कि मैं किस किस तरीके से एक टेबल को ड्रॉ कर सकता हूँ। वो यहाँ पे मैं टेबल के ऑप्शन बता रहा हूँ कि आप किस किस तरीके से एक प्रेजेंटेशन में टेबल ज्वाइन करा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपका है कि भाई अगर आपको टेबल इंसर्ट करनी है तो टेबल इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे आप इंसर्ट टैब में जाएंगे और यहाँ पे आपका टेबल ऑप्शन मिलेगा। और टेबल ऑप्शन में जैसे आप यहाँ ग्रिड जितनी सेलेक्ट कर लेंगे, पहला ऑप्शन है ग्रिड वाला कि जितने कॉलम और जितनी रो आप सेलेक्ट कर लेंगे उतनी आपकी लाइनें बनती जाएंगी। ये देखिए आउटपुट में आता जा रहा है, ठीक है। मैंने यहाँ पे अगर आपको इतनी लाइनें सेलेक्ट की है या तो वो आपका आउटपुट में आ गया, ठीक है। तो इस टाइप से आप ग्रिड के यूज़ करके कर सकते हैं। दूसरा तरीका एक और भी है, यहाँ आप इंसर्ट में जाइए और टेबल में इंसर्ट टेबल करिए कि कितने रो और कितने कॉलम आपको चाहिए, पाँच और दो के हिसाब से या पाँच और दस के हिसाब से, ठीक है। तो ये आपका बना के देगा, ठीक है। ये दूसरा तरीका था, ये दूसरा तरीका था टेबल ऑप्शन से। अब तीसरा तरीका जो है आपका वो है इंसर्ट टैब में जाइए और टेबल में जाइए और यहाँ पे आप ड्रॉ टेबल कर लीजिए। तो एक एक लाइन आप खींचिए, फिर दोबारा से ड्रॉ टेबल पे जाइए, फिर दोबारा ड्रॉ टेबल। तो इसमें आपको हर बार जितने कॉलम आप इसमें खींचते जाएंगे आगे उतने आप इसमें जोड़ सकते हैं। तो ये थोड़ा सा टिपिकल रहता है कि भाई आपको हर बार लाइनें खींचनी पड़ेंगी। तो ये तीन तरीके से आप इसमें टेबल और जोड़ सकते हैं। टेबल जोड़ने के अलावा अगर आपको इस टेबल में डेटा भरना है तो डेटा कैसे भरेंगे, तो डेटा भरने का प्रोसेस और बता देता हूँ। पहले मैं टेबल ले लेता हूँ एक, नॉर्मली ये मैंने कॉलम्स ले लिए। अब इसमें मैं बाई क्लिकिंग, माउस क्लिकिंग, तो ये माउस क्लिक करके मैं यहाँ पे ये डेटा फिल कर रहा हूँ। अगर आपको अगले सेल में जाना है तो वह आपका टैब दबा दूंगा, टैब दबा के आप अगले सेल में जा सकते हैं, अगले टैब में फिर आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है। तो टैब और आपका माउस से भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो दोनों तरीके से आप यहाँ माउस से भी यूज़ कर लिए, किसी टैब में जाना है तो आप उस टैब में जाके या फिर आप टैब की का यूज़ करते हुए ये काम कर सकते हैं। उसके बाद आपका था कि भाई आपको सेलेक्ट ऑप्शन अगर करना है एक कॉलम को या एक रो को, तो उसके लिए बता दूँ कि जैसे अगर आप माउस का यूज़ करते हुए करते हैं तो इस टाइप से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि जहाँ से आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, ये सेलेक्ट करते चले जा रहे हैं हम और ये सेलेक्ट हो रहा है, हाईलाइट हो रहा है, ठीक है। अब ये दिख नहीं रहा है तो इसको पहले मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको ये अलग से हाईलाइट हो जाए कि ये सेलेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। अब इसमें देखिए अगर मैं ये लाइन सेलेक्ट कर रहा हूँ तो इस टाइप से मैं माउस का यूज़ करते हुए सेलेक्ट कर रहा हूँ। दूसरा ऑप्शन है कि अगर आपको माउस से सेलेक्ट नहीं करना, आप लाइन कुछ एक पर्टिकुलर सेलेक्ट करना चाहते हैं सेल को, तो आप शिफ्ट की का यूज़ करिए और ड्रैग करते आइए तो ये सेल सेलेक्ट होते जाएँगे। शिफ्ट की के साथ एरो की, जो आपकी चार एरो की होती हैं, अप डाउन लेफ्ट राइट, तो अगर आप पीछे करेंगे तो एक एक एरो पीछे आता जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से आप सेलेक्ट कर सकते हैं एक कॉलम को या बहुत सारे कॉलम्स को। अगर आपको बीच में अब एक कॉलम चाहिए, जैसे मैं तीन लाइनें लिखी हुई हैं, अब इस तीन लाइनों के बीच में अगर मुझे एक और लाइन बीच में यहाँ चाहिए तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करके यहाँ पे आपका ऑप्शन आता है इंसर्ट, एक मिनट, यहाँ पे इंसर्ट ऑप्शन आएगा। इंसर्ट ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इंसर्ट कर सकते हैं कि भाई इंसर्ट करना है कॉलम लेफ्ट साइड में, इंसर्ट करना है कॉलम राइट साइड में, या रो इंसर्ट करनी है या एबव करनी है, ब्लो करनी है। तो पहले मैं लेफ्ट में इंसर्ट कर लेता हूँ। देखिए एक ये कॉलम आ गया बीच में एक और। अब आपको चाहिए कि एक बीच में रो और चाहिए, तो रो पहले मैं यहाँ पे एक फिल कर लेता हूँ ताकि आपको पता चले कि भाई किस दो के बीच में ये डेटा आया है। अब यहाँ पे इस रो को मैंने सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ राइट क्लिक करके मैंने यहाँ पे रो डाली है एबव, तो अब ये एक लाइन एबव आ गई, ठीक है। तो अगर आपको समझने में थोड़ी सी भी दिक्कत हो तो आप वीडियो को फिर दोबारा से रिवाइंड करके भी देख सकते हैं, जिससे आपको ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। और ये सिर्फ आपके प्रैक्टिकल के लिए नहीं या फिर अभी केवल सॉफ्टवेयर के लिए नहीं, ये आगे भी आपके काम में आएगा power point, तो इसलिए थोड़ा सा अच्छे से समझिए, नहीं आए तो आप पूछ सकते हैं। डिलीट करना, ठीक, डिलीट करना भी आपको अगर आना चाहिए, वही डिलीट अगर मुझे ये कॉलम एक्स्ट्रा है तो मैं यहाँ रो आपको डिलीट कर सकता हूँ, ये डिलीट हो गई रो। ये कॉलम अगर मेरा पूरा एक्स्ट्रा है तो ये कॉलम को भी मैं डिलीट कर सकता हूँ, ठीक है। तो डिलीट रो और डिलीट कॉलम मैंने भी आपको बताए।
इसके बाद अगर मुझे कॉलम को छोटा या बड़ा करना है तो जैसे कॉलम को छोटा या बड़ा करना है तो जैसे ही मैं यहाँ रखता हूँ तो ये प्लस का साइन आ जाता है। और इस प्लस के साइन को जितना मैं इंडिकेट करके आगे करूँगा तो ये देखिए सेल्स का साइज़ ये बड़ा हो गया और ये सेल छोटा हो गया। ठीक है? तो ऐसे आप डाउन साइड में भी कर सकते हैं कि भाई अगर आपको ऊपर वाला सेल ज़्यादा बड़ा चाहिए तो उसको भी आप यहाँ पे देखिए प्लस का साइन आ गया, ये छोटा हो गया सेल, ये वाला सेल बड़ा हो गया। ठीक है? तो आप ऐसे भी सेलेक्ट करके सेल का साइज़ इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं, जो कि आपका adjusting column width and row height है। ठीक है? इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपका। हाँ तो नेक्स्ट ऑप्शन आपका था कि आपको बॉर्डर लगाना है और बैकग्राउंड लगाना है। तो सबसे पहले अप्लाइंग बैकग्राउंड कलर तो बैकग्राउंड कलर आप यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे डिज़ाइन में जाके ये आपको बैकग्राउंड में अलग अलग स्टाइल मिल जाएँगी। इनमें से आपको जो भी स्टाइल लगानी है, जैसे ये बेटर है, इसमें आपको अलग से ग्रिड दिख रही हैं सारी चीज़ें। बैकग्राउंड कलर हो गया आपका, बॉर्डर लगा सकते हैं। तो बॉर्डर लगाना है अगर आपको तो यहाँ पे बॉर्डर ये है, ये आपका बॉर्डर लगा देगा। जैसे आपको ऑल बॉर्डर चाहिए या केवल इतने में बॉर्डर चाहिए तो केवल इतने में बॉर्डर आएगा। जितने में आप पूरे सेलेक्ट कर लीजिए तो उतने में पूरे में आपको बॉर्डर चाहिए तो पूरे में आप बॉर्डर लगा सकते हैं। ये बॉर्डर में जाके ये तो ये आपका पूरे में बॉर्डर, वो जो आपने कलर सेलेक्ट किया उस कलर के अकॉर्डिंग ये बॉर्डर दे रहा है। ठीक है, तो बॉर्डर में अगर आप और दूसरा बॉर्डर लगाना चाहते हैं पर्टिकुलर में, देखिए यहाँ पे मैंने इसी को सेलेक्ट किया है तो वो इसी को सेलेक्ट करके पूरा दिखा रहा है। और अगर सारे को सेलेक्ट करके लगाता हूँ बॉर्डर और यहाँ बॉर्डर में जाके, तो ये देखिए पूरे में भी बॉर्डर लगा रहा है। ठीक है, बॉर्डर हो गया, बॉर्डर कलर, बैकग्राउंड कलर हो गया और बॉर्डर हो गया। उसके बाद बॉर्डर कलर भी अगर आपको चेंज करना है तो बॉर्डर कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, पिंक कलर आ रहा है तो ये आपने कलर चेंज कर लिया। अब देखिए ये बॉर्डर का कलर दूसरा आ रहा है। ठीक है, और लास्ट जो ऑप्शन था जिसमें हमें बॉर्डर स्टाइल भी यूज़ करनी थी, तो बॉर्डर स्टाइल अगर आपको जो बॉर्डर है मोटा पतला कैसे यूज़ करना है तो ये बॉर्डर स्टाइल है। यहाँ पे आपके पास बहुत अलग अलग तरह से स्टाइल है, नॉर्मली यही है। तो इनमें से अगर आपको स्टाइल ये यूज़ करनी है या इसमें आपको कलर मोटा पतला यूज़ करना है, जो मार्कर है वो थोड़ा सा, तो इस टाइप से आप अलग अलग स्टाइल यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले आप इतना देख लीजिए, इसके बाद फिर हम नेक्स्ट चैप्टर के बारे में देखेंगे। इसमें है इमेज को इंसर्ट करना, तो पहले आपको इतना आना चाहिए, आप पहले इतना करके देखिए और कोई डाउट हो तो आप क्लास में पूछ सकते हैं।